दोस्तों, रास्ते कभी ख़त्म नहीं होते, बस लोग हिम्मत हार जाते हैं। तैरना सीखना है तो पानी में उतरना ही होगा, किनारे बैठकर कोई गोताखोर नहीं बनता। Hello everyone, how are you? Welcome back to my YouTube channel English by Chhavi sir welcomes to all of my YouTube viewers. Friends, today I am going to discuss the most important short question of unit number 2nd, elements of short story from BA 1st semester. Friends, आज हम इस video का पार्ट फर्स्ट कवर कर रहे हैं और बहुत जल्दी पार्ट सेकंड में बचे हुए बाकी के शॉर्ट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपका part first. And the question is write a note on characterization, यानी चरित्र चित्रण पर एक नोट लिखिए। Let's see the answer. आइए अब आंसर को लाइन बाय लाइन समझते हैं। इट रिफर्स टू मेथड, यानी यह उस पद्धति को संदर्भित करता है that the writer puts to use, जो राइटर होते हैं पुट्स टू यूज मतलब उपयोग में लाते हैं। In order to develop the main characters and supporting characters within a story, यानी किसी स्टोरी में, कहानी में मेन कैरेक्टर्स यानी मुख्य पात्रों और सपोर्टिंग कैरेक्टर्स यानी सहायक पात्रों को विकसित करने के लिए। In short fiction, short fiction में द राइटर कैन एम्प्लॉय, यानी जो लेखक होता है दो तरीके अपना सकता है, टू मेथड्स, दो तरीके अपना सकता है। आइए वो दोनों तरीके जानते हैं, कौन-कौन से तरीके हैं। पहला है डायरेक्ट characterization और दूसरा है indirect characterization. अब हेडिंग है डायरेक्ट characterization, यानी डायरेक्ट characterization क्या है। The writer tells the reader, जो लेखक है वो रीडर को बताता है अबाउट द कैरेक्टर्स पर्सनालिटी, यानी पात्रों के व्यक्तित्व के बारे में बताता है, यानी कैरेक्टर्स की पर्सनालिटी के बारे में बताता है। Using the narrator of the story, कि किस प्रकार कहानी के सूत्रधार यानी कहानीकार अनदर कैरेक्टर और the main character revealing aspects about himself herself, यानी किसी अन्य पात्र का उपयोग करना या मेन कैरेक्टर्स मुख्य पात्र अपने बारे में एस्पेक्ट्स मतलब पहल, पहलुओं को उजागर करता है, रेवीलिंग मतलब उजागर करना या बताना। Heading number next, indirect characterization, यानी indirect characterization क्या है, लेट्स सी, आइए देखते हैं। The writer reveals the reader, जो राइटर होता है रेवील्स द रीडर, रीडर यानी पाठक को बताता है what the character's personality using the narrator of story, कि किस प्रकार कहानीकार यानी जो नरेटर होता है कहानीकार पात्रों के व्यक्तित्व को यूज करता है। अनदर करेक्टर यानी अनदर करेक्टर को यूज करता है और द मेन कैरेक्टर और मुख्य करेक्टर को यूज करता है। थ्रू द थॉट्स यानी विचारों के जरिए, फीलिंग्स भावनाओं के जरिए एंड एक्शंस कार्यों के जरिए ऑफ द कैरेक्टर यानी पात्रों को अपने विचारों के जरिए, भावनाओं के जरिए और कार्यों के जरिए व्यक्त करने की कोशिश करता है। तो दोस्तों ये था आपका पार्ट फर्स्ट का एक important question, write a note on characterization. आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और यदि आपने अभी तक englishbychhavisir चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। तो तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए और जहां रहिए प्रसन्न रहिए। Thank you for watching.